Hello friends, welcome to Yadnya Investment Academy. कैसे हैं आप? आ, आज जो है वीडियो एक काफ़ी डिटेल्ड बनाने वाला हूं मैं ऑन Natural Gas sector के ऊपर। तो ये एक सेक्टर है जो काफ़ी मतलब गवर्नमेंट के फोकस में भी रहा है और इसमें ग्रोथ काफ़ी सारी कंपनीज भी हैं जो लिस्टेड हैं और आ, बहुत बात भी होती है इस इस सेक्टर के बारे में। ऑब्वियसली energy sector है, ये एनर्जी से रिलेटेड है, तो वैसे भी इस बारे में काफ़ी बात होती रहती है और स्पेशली कोविड के टाइम पे और ये रशिया यूक्रेन के वॉर के चक्कर में इस सेक्टर के बारे में थोड़ी ज़्यादा बात होने लग गई थी because of global scenarios. तो हम सब चीज़ें यहाँ पर Natural Gas sector के बारे में डिटेल में बात करेंगे, पूरा Supply chain समझेंगे और Supply chain में कौन-कौन सी कंपनी है, क्योंकि बहुत सारी कंपनीज हैं और बहुत सारी कंपनीज अलग-अलग जगह पे हैं। तो कौन सी कंपनी करती क्या है एग्जैक्टली, किसका कितना स्कोप है, वो एरिया क्या है, राइट। तो सब चीज़ें समझने की यहाँ पर ट्राई करेंगे, पूरा Supply chain को समझने की ट्राई करेंगे। तो it is a video which makes you understand natural gas sector in detail, ठीक है। और उसमें कौन-कौन सी कंपनीज हैं, ये कंपनी एनालिसिस नहीं है, ये सेक्टर एनालिसिस है। तो ये चीज़ आप यहाँ पर ध्यान रखना, ठीक है। तो स्टार्ट करने से पहले जस्ट आपको बता रहा हूँ कि investyadnya डॉट इन पे, और हमने ये क्योंकि मॉडल पोर्टफोलियोज में कुछ हमारे ये कंपनीज भी हैं जो Natural Gas रिलेटेड हैं, तो investyadnya डॉट इन पे जाएंगे तो मॉडल पोर्टफोलियो सब्सक्राइबर अगर अभी तक आप नहीं हैं, ठीक है, तो वो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर एक बहुत ही अच्छे ऑफर्स चल रहे हैं जो आप वहाँ पर जाके ऑफर्स एक सेक्शन है वहाँ पे वो देख सकते हैं और उस ऑफर का लाभ उठा के you can buy our model portfolios as well. और नहीं तो स्टॉकोमीटर, फंडोमीटर और बाकी प्रोडक्ट्स भी you can check, ठीक है। तो अगर अभी तक नहीं किया तो प्लीज़ ज़रूर कीजिए। तो स्टार्ट करते हैं। आ, क्या है बेसिकली Natural Gas sector का, एक तो नाम, टर्मिनोलॉजीज जो यूज होती है, राइट। तो आपने Natural Gas के बारे में जब सुना होगा तो LNG बहुत सुना होगा, राइट, पेट्रोनेट LNG सुना है ना। तो ऐसे आर LNG भी होता है, CNG भी होता है और PNG भी होता है। तो ये अलग-अलग टाइप की नेचुरल गैसेस हैं। तो ये एग्जैक्टली है क्या, राइट, पहले तो ये समझने की कोशिश करते हैं, फिर डिटेल में Supply chain समझेंगे। तो LNG means liquefied natural gas, right. Liquid form में जो Natural Gas होती है वो क्यों यूज होती है? बेसिकली जो इंपोर्ट होके आती है ना गैस, हमारे पास काफ़ी सारा ऑलमोस्ट 40, 50, 45% जो Natural Gas है वो भी बात होगी आगे, बट वो इंपोर्ट होती है इंडिया में, ठीक है। तो वो जो आती है शिप्स के थ्रू मेजरली बड़े-बड़े, राइट, तो वो जो आती है वो मेजरली लिक्विड फॉर्म में आती है। तो उसको लिक्विफाई करते हैं जहाँ से भी आती है, सपोज कतर से आई है या यूएस से आई है, ठीक है, तो वहाँ पर वो लिक्विफाई होती है, वो उसमें होती है, मतलब अलग-अलग अपने पर्टिकुलर टेम्परेचर पे रखा जाता है उसको, और फिर वो इंडिया आती है। तो वो जो गैस है उसको बोलते हैं LNG, liquefied natural gas. फिर एक होता है आर एल एन जी, मतलब रीगैसिफाइड लिक्विफाइड natural gas. अब जब उसको यूज करना होता है तो गैस फॉर्म में यूज करते हैं। Natural gas CNG है, आप अपने घर पे यूज होते हैं तो अपने वो, वो, वो गैस फॉर्म में होती है, तो उसको फिर उस लिक्विड फॉर्म को, क्योंकि वो टेम्परेचर वगैरह भी मेंटेन करना पड़ता है, उसका प्रेशर अलग होता है, तो उसको रीगैसिफाई करना पड़ता है, ठीक है। वो पूरा Supply chain समझाऊंगा मैंने आपको। तो रीगैसिफाई मतलब उसको गैस फॉर्म में वापस लाना पड़ता है जब वो इंपोर्ट हो चुकी है, इंडिया आ चुकी है, तो उसको बोलते हैं, जब वो रीगैसिफाई हो रही होती है उस, उस टाइप, उस चीज़ को बोलते हैं R L N G, regasified liquefied natural gas, ठीक है। रीगैस मतलब वो गैसिफाइड गैस फॉर्म में होती है ये। थर्ड है C N G, compressed natural gas. C N G pumps में अपनी काफ़ी सारी कार्स है, मेरे पास भी CNG कार है, ठीक है, I am sure आप बहुत लोगों के पास होगी। तो CNG कार्स के अंदर जो अपन डालते हैं natural gas, राइट, वो होती है CNG, मतलब कंप्रेस्ड natural gas. तो वो भी एक प्रेशर, पर्टिकुलर प्रेशर वगैरह पे वो हमारी कार में यूज होती है, गैस फॉर्म में ही होती है। और फोर्थ जो है वो पीएनजी, राइट, तो वो है पाइप्ड natural gas, जो हमारे घर में आती है, राइट, पाइपलाइन से, नॉट, अ, क्या कहते हैं, मैं एलपीजी की बात नहीं कर रहा हूँ, पाइपलाइन से जो natural gas हमारे घर में आती है वो होती है पीएनजी, पाइप्ड natural gas. तो मेरे घर में तो पाइप natural gas है, आपके घर में भी है तो प्लीज़ बताएं, ठीक है, और नहीं है तो कब आ रही है, क्या है स्टेटस वहाँ पे, वो भी ज़रूर बताएं, अगर कुछ ऐसी बात चल रही है क्या कि भाई पाइप natural gas आपके घर में आने वाली है, ठीक है, तो वो पाइप्ड natural gas है, ठीक है। तो इस एक है ही, वो सेम ही है बट अलग अलग नाम दिया गया था ऐसा इसको, ठीक है। तो ये L N G, R L N G, C N G और पीएनजी हमने काफ़ी सुना होगा, CNG तो बहुत ही सुना है, राइट। तो ये अलग अलग टाइप की हमारी नेचुरल गैसेस का टाइप है, ठीक है, जो नाम यूज होते हैं। अब ये जो natural gas है इनकी एप्लीकेशन कहाँ है, ये यूज कहाँ कहाँ होती है, ठीक है। तो आपको बता दूं कि पावर सेक्टर में बहुत यूज होती है natural gas जो यूज होती है हमारी, तो वो हमारी पावर जनरेशन में होती है। तो आपको पता है कि एक टॉरेंट पावर करके एक कंपनी है, उनके काफ़ी सारी natural gas based power plants हैं, तो वो natural gas से पावर बनाते हैं, मतलब कोल की जगह वो natural gas use करते हैं, ठीक है। तो वो वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा, तो वो काफ़ी बड़ी, मतलब वो कंपनी में मेजरली वो natural gas से ही पैसा कमाते हैं, मतलब पावर बनाते हैं, सॉरी। तो पावर सेक्टर में अच्छा खासा यूज़ होता है, काफ़ी सारे पावर प्लांट्स हैं ग्लोबली भी, इंडिया में भी, जो natural gas use करते हैं। फिर फर्टिलाइज़र इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा एज ए, हाँ, मतलब अमोनिया, यूरिया वगैरह के प्रोडक्शन में natural gas का बहुत बड़ा रोल है, ठीक है। तो फर्टिलाइज़र इंडस्ट्री स्पेशली अगर आप आ, मतलब गुजरात में देखेंगे, सब जगह पे जहाँ पर natural gas का सप्लाई काफ़ी अच्छा है, तो काफ़ी सारा natural gas use होता है फर्टिलाइजर स्पेस में। फिर इंडस्ट्रियल यूज़ भी है ऑब्वियसली, natural gas फ्यूल की तरह, जैसे क्रूड ऑयल की तरह हम कोल की, जहाँ पर भी कोल यूज़ हो रहा है, क्रूड ऑयल यूज़ हो रहा है, ठीक है, कुछ भी गर्म करने के लिए स्टीम जहाँ पर यूज़ होती है, राइट, जहाँ पर स्टीम से काम होता है, तो इंडस्ट्रीज़ में भी फॉर मतलब स्टीम को करने के लिए, एप्लीके फर्नेसेस वगैरह को चलाने के लिए natural gas काफ़ी सारी इंडस्ट्रीज में यूज़ होता है, जहाँ पर भी एप्लीकेबल है, जहाँ पर भी यूज़ है, ठीक है।
फिर अपना आपको पता ही है domestic and commercial cooking gas की तरह यूज़ होता है, मेरे घर में भी Natural Gas ही आती है। तो एम एन जी एल करके हमारा मतलब कंपनी है जो आ, पुणे में है, तो वो आ, हमारे पाइप Natural Gas है, तो वो यूज़ होती है कुकिंग गैस में। और CNG जो होती है वो कार में, राइट। तो मेरी भी CNG व्हीकल है तो मैं दोनों जगह यूज़ करता हूँ, तो वहाँ पर भी यूज़ होती है, राइट। तो वहाँ पर इको फ्रेंडली फ्यूल की तरह ही प्रमोट ज़्यादा होती है, क्योंकि मोस्ट मोर इको फ्रेंडली, मतलब it's not a clean energy per se, but it's much cleaner than the petrol and diesel engines, much cleaner than that. तो काफ़ी कम पोल्यूशन करती है एज कंपेयर टू देम, ठीक है। और बहुत सारे पेट्रोकेमिकल्स प्लांट्स में भी ये यूज़ होता है, मतलब जहाँ पर केमिकल बनाने के लिए मेथनॉल है, ये सब चीज़ें भी जो है Natural Gas में काफ़ी ज़्यादा केमिकल प्रोडक्शन में भी इसका यूज़ होता है। तो ये सारे इसके मेजर एप्लीकेशन हैं। अब जो है if you can see this slide now, right, तो ये है पूरा Supply chain इसका, ठीक है। तो अब आप देखोगे कि होता क्या है कि गैस आ कहाँ से रही है, Natural Gas कहाँ से आ रही है इंडिया में, इंडिया का स्पेसिफिक है ये, राइट, तो ग्लोबल नहीं है। तो पहले तो इंडिया में भी Natural Gas मिलती है, कुछ इंडिया में भी ऐसी जगह है, तो हम उसकी डिटेल में बात करेंगे, एक एक सेक्शन में अब बहुत डिटेल में समझाने वाला हूँ। तो इंडिया में भी Natural Gas मिलती है, तो on field, on shore fields है, ऑन शोर फील्ड मतलब जो लैंड पे है ऐसी Natural Gas की फील्ड जहाँ Natural Gas मिल रही है, बट लैंड। ऑफ शोर फील्ड मतलब डीप सी में, मोस्टली डीप सी के अंदर Natural Gas मतलब जो डिफिकल्ट है more to take out natural gas. तो जैसे केजी बेसिन का नाम सुना होगा आपने, कावेरी गोदावरी बेसिन, तो वो मोस्टली ऑफशोर फील्ड है। फिर इंपोर्टेड LNG, जैसे मैंने बोला काफ़ी सारा इंपोर्ट भी होता है, तो बाहर से आ रही है LNG. तो ये तीन टाइप से Natural Gas इंडिया में आती है। एक हमारी ऑनशोर फील्ड है, हमारी ऑफशोर फील्ड है, एंड इंपोर्ट करते हैं, ठीक है। अब जब ये जो इंपोर्टेड आती है वो तो लिक्विफाइड फॉर्म में आती है, LNG फॉर्म में आती है, ठीक है। तो वो उसको रीगैसिफाई करना पड़ता है, उसको गैस में कन्वर्ट करना है, तभी वो आगे जाएगी। वो गैस फॉर्म में ही आगे जाती है, क्योंकि ये पर्टिकुलर प्रेशर जो हो अलग अलग रहता है, टेम्परेचर मेंटेन जैसे मैंने बोला, तो उसको पहले रीगैसिफाई करना पड़ता है और फिर स्टोर करना पड़ता है। तो इसके लिए LNG टर्मिनल्स होते हैं, आपने सुना भी होगा, पेट्रोनेट LNG का अगेन नाम बता रहा हूँ। तो वो पेट्रोनेट LNG स्पेस में है, राइट। यहाँ पर गैस सोर्स अलग अलग, मैं डिटेल में कंपनीज के बारे में बताऊंगा कौन कौन सी कंपनी कहाँ कहाँ पे है, तो आपको काफ़ी डिटेल में समझ आएगा वो। तो स्टोरेज में आ, जो है वो वहाँ पर ही टर्मिनल पे स्टोर होता है। तो इंपोर्ट हुआ, शिप से आया, ठीक है, हमारे किसी पोर्ट पे, शिपिंग पोर्ट पे, वहाँ पे जाके रीगैसिफाई हुआ और स्टोर हो गया, ठीक है। फिर स्टोर होने के बाद वो वहाँ से ट्रांसमिट होता है, तो गैस पाइपलाइन के थ्रू, उन Natural Gas pipelines होती हैं, गैस फॉर्म में ही जाता है, तो pipelines के थ्रू वो दूसरी जगह पे जाता है।
तो अगेन ठीक है, हम कंपनीज के बारे में बात करेंगे, बट मेरे को हो रहा है कि बता दूंगा आपको, ठीक है। तो, अ, गेल है, जैसे जी एस पी एल है, राइट, ये सब कंपनीज हैं जो पाइपलाइन सेटअप करती है। तो एक जगह से दूसरी जगह पे पाइपलाइन से जाता है, ट्रक से लास्ट माइल के लिए कुछ कुछ जगह पे जाता है, बट मेजरली, मेजरली पाइपलाइन से ही Natural Gas टर्मिनल से लेके जहां तक उसको पहुंचना है, मतलब एंड, बिल्कुल एंड तक नहीं, बट एटलीस्ट एक स्टोरेज प्लांट तक, जो छोटा स्टोरेज प्लांट है तो वहां तक जाता है। फिर डिस्ट्रीब्यूशन होता है, ठीक है ना। फिर एक सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूटर्स होते हैं, आपने सुना होगा सी जी डीज, राइट। अब महानगर गैस हो गया, इंद्रप्रस्थ गैस हो गया, गुजरात गैस हो गया, तो ये सब कंपनीज क्या करती हैं, ये पाइपलाइन जब आती है उनके पास तक, ये उसको एक जगह पे स्टोर करते हैं सिटी लेवल पे, और फिर वहां से वो CNG पंप्स में जाएगा, आपके घरों में पाइपलाइन के थ्रू जाएगा, ठीक है। तो CNG, PNG, LNG जो है ये इस तरह से यहाँ पर जाता है। अब ये भी, हाँ, LNG यहाँ क्यों लिखा है, आप कहोगे कि यार LNG तो इंपोर्ट हो रहा है ना, तो ये भी अभी बात चल रही है, ऐसे डिस्कशन हो रहे हैं कि LNG ही डायरेक्टली हमारी कार्स में जा सकता है क्या, right. Why we have to do this regasification work, why we have to transmit in a मतलब gas form only, why can not the transmission happen in LNG form only, ठीक है, और वो डायरेक्टली हमारी कार में भी LNG ही यूज हो जाए, तो उसके ऊपर बात चल रही है। देयर आर डिवाइडेड थिंग, कुछ कार्स में चेंजेस करने पड़ते हैं, तो चल रहा है, there is some experiments and some level of, uh, testing going on on that. As ले डिस्ट्रीब्यूशन में LNG डाला है बट इट्स नेग्लिजिबल अभी। तो मेजरली डिस्ट्रीब्यूटर जो होता है वो CNG और PNG पे होता है, मतलब कंप्रेस्ड Natural Gas जो कार में जा रही है, uh, PNG मतलब जो हमारी कुकिंग गैस, ठीक है। तो इस तरह से ये पूरा लेआउट है आपको वैल्यू चेन का। अब हम एक एक करके डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो Natural Gas सोर्सिंग तो कहां से आता है, पहली बात तो इंडिया में बाहर से सामान कहां से, मतलब कितना सामान बाहर से आता है। तो एफ वाई ट्वेंटी टू में हमारा almost, almost thirty four B C M, ठीक है, इनका एक यूनिट है, वो हमारी प्रोडक्शन, प्रोडक्शन हुई, मतलब ऑलमोस्ट फिफ्टी फाइव परसेंट, फिफ्टी फाइव परसेंट हमने जो गैस हमने यूज की वो प्रोड्यूस की, ठीक है, और फोर्टी फाइव परसेंट हमारा ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट इंपोर्ट हुआ, ठीक है। तो अब इंपोर्ट कहाँ से हुआ, कहाँ से, कौन मेजर कंट्रीज हैं जो इंपोर्ट करते हैं, तो सबसे ज़्यादा शेयर है फोर्टी सिक्स परसेंट है ऑलमोस्ट कतर का शेयर, ठीक है। तो फोर्टी सिक्स परसेंट के आसपास कतर से आता है, फिफ्टीन परसेंट यूएस से आता है, थर्टीन परसेंट यूएई से आता है, नाइजीरिया से आता है इलेवन परसेंट। तो ये सब कंट्रीज हैं मेजरली जहाँ से हमारी गैस आती है, ठीक है। और, अ, हिस्टोरिकली अगर हम देखें, मतलब चार पाँच साल पहले चले जाएं तो एट्टी परसेंट कतर से आता था, तो we had a very high dependence on Qatar, ठीक है, बट हमने उस डिपेंडेंस को भी कम कर लिया है, तो कतर पे फोर्टी सिक्स परसेंट ही आता है एंड हमने वो फिफ्टी फोर परसेंट दूसरे कंट्रीज से लेना शुरू कर दिया, इसमें अमेरिका से भी आ रहा है, तो अमेरिका से भी Natural Gas यहाँ तक आ रहा है, ठीक है। तो इस तरह से हमारा इंपोर्ट जो है इन कंट्रीज से हो रहा है Natural Gas का।
ठीक है। और अब <clears throat> हम जो डोमेस्टिकली है उसमें कौन-कौन सी कंपनीज हैं, कितना ऑनशोर हो रहा है, कितना ऑफशोर हो रहा है, जो मैंने बात करी थी, राइट। तो मेजरली ओएनजीसी जो है वो मेजरली सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन करती है इंडिया में, ठीक है, जो डोमेस्टिकली हम प्रोड्यूस करते हैं, तो ONGC is the major player in it, ठीक है। तो almost out of 33 million metric standard cubic metre, thirty three, thirty three के आसपास, thirty three, three and half के आसपास, उसमें से 20, तो मान के चलो सिक्सटी, सिक्सटी फाइव परसेंट के आसपास, राइट, सिक्सटी फाइव परसेंट के आसपास होगा मेरे हिसाब से मोर और लेस, तो उतना जो है वो ओएनजीसी प्रोड्यूस करती है। फिर almost 10.5 million cubic, uh, standard cubic metre, ठीक है, तो ऑलमोस्ट अगेन 25-30% के आसपास, uh, वो जेवीज है और प्राइवेट प्लेयर्स हैं। तो मतलब मेजरली रिलायंस है जो कि केजी बेसिन से होता है, मेरे को ऐसा लगता है, ठीक है ना, मेरे को एग्जैक्टली नहीं पता, बट वो मेजरली वहीं से आता होगा, ठीक है। और बाकी जो है वो ओ I L oil करके ना कंपनी, ऑयल लिमिटेड, हाँ, तो वो ऑलमोस्ट 10% आई थिंक, हाँ, तो 10% से भी कम, 8-9% जो है, आ, they basically produce natural gas in India. तो कौन कौन सी कंपनी हो गई, ओएनजीसी, रिलायंस, ठीक है, और ऑयल, ठीक है। तो ये तीन कंपनी प्रोडक्शन करती हैं, जिसमें से ओएनजीसी मेजर प्रोडक्शन करती है, ठीक है। ये हो गया। इसमें से कितना ऑनशोर है, कितना ऑफशोर है। Offshore is more difficult but offshore is more also, right. तो आउट ऑफ दिस 33 मैंने जो बोला उसमें से ऑलमोस्ट 66% जो है वो ऑफ ऑन ऑफशोर है, मतलब सी बेस्ड है, जो डिफिकल्ट है, मतलब जो डिफिकल्ट टू प्रोड्यूस है, राइट, जिसमें Invesment ज़्यादा लगता है तो वो है। And 33% only is onshore, ठीक है। तो जो basically easy to take out है वो 33% ही है, ठीक है। तो we are not too blessed but still we still have some natural gas in India, मतलब हम क्रूड से तो बहुत बेटर है, ठीक है। तो ये हमारा डोमेस्टिक प्रोडक्शन है, ठीक है। अ, इसमें से अगर आप देखोगे तो सबसे ज़्यादा जो प्रोडक्शन, अ, होता है वो तो ऑफशोर से ही होता है, अ, बट कुछ जो स्टेट्स हैं जो करते हैं, असम अच्छा खासा प्रोडक्शन करता है ऑलमोस्ट 10%, राजस्थान भी ऑलमोस्ट एट, एट नाइन परसेंट का राजस्थान से भी प्रोडक्ट, नेचुरल गैस प्रोडक्शन होता है, ठीक है। तो इस तरह से हमारा ये प्रोडक्शन का सिस्टम है ओवरऑल। अब जो है, I will talk about LNG, ठीक है। तो प्रोडक्शन का आपको समझ गया, सोर्सिंग कहाँ से हो रही है, सब समझ गया, कहाँ से इंपोर्ट हो रहा है, कितना हम प्रोड्यूस कर रहे हैं, कौन कौन सी कंपनी इन्वॉल्व है, डन। अब हम बात करेंगे कि जो इंपोर्ट हो रहा है वो जब LNG टर्मिनल पे आता है, शिपिंग टर्मिनल पे आता है, तो कौन कौन सी कंपनी और क्या क्या करते हैं। तो उसमें से सबसे बड़ा जो प्लेयर है, ठीक है, वो है, पेट्रोनेट LNG, जिनके दो मतलब जगह पे, दहेज में और कोची में, they have a plant. Plant मतलब उनका रीगैसिफिकेशन सिस्टम है और स्टोरेज का टर्मिनल है, जो कि नेचुरल गैस टर्मिनल बोल दो, गैस टर्मिनल बोल दो, LNG टर्मिनल जो बोल दो, ठीक है, LNG टर्मिनल ज़्यादा नाम है, ठीक है। तो उनका मेजरली अराउंड 22 मेट्रिक, 22.5, अ, मेट्रिक टन जो है उनकी कैपेसिटी है। तो वही मेजर सबसे बड़े प्लेयर हैं। बाकी जितने भी प्लेयर हैं दे आर मच स्मॉलर, तो हजीरा LNG है जो हजीराबाद, हजीरा का गुजरात में जो है वो आ, क्या कहते हैं पोर्ट है, सी पोर्ट, उसमें उनका है फाइव मेट्रिक टन का। फिर धबोल महाराष्ट्र में है टू पॉइंट नाइन का, वो रत्नागिरी गैस पावर लिमिटेड करके कंपनी है कोई। फिर इंदौर में है जो उनका वहाँ पर अपना LNG टर्मिनल है वो इंडियन ऑयल का है, ठीक है ना। तो इस तरह से मुंद्रा में है वो जीएसपीसी का है, जीएसपीसी मतलब parent company of GSPL, Gujarat state Petronet company है ना लिस्टेड, उसकी जो पेरेंट है उनका एक LNG टर्मिनल भी, but it's small, it's five metric ton million metric ton का आ, वो है मुंद्रा प्लांट में, मुंद्रा शिपिंग जो मतलब टर्मिनल है उसमें, ठीक है ना। तो इस तरह से इनका सारा सिस्टम है। आ, जो गेल का भी ये बन रहा है धबोल में, ठीक है, तो वो बाकी छोटे छोटे कुछ बन भी रहे हैं, तो मैं टेबल यहाँ पर डाल देता हूँ, ठीक है। तो ये टेबल आपको दिख रही होगी अब, आ, जिसमें ये सारे कौन कौन सी किसकी कितनी कितनी कैपेसिटी है और कितनी कैपेसिटी यूटिलाइजेशन है। तो as I said Petronet LNG is the biggest player in it. तो वो अगेन वर्क समझ आ गया आपको उसका कि वो क्या करते हैं, LNG आता है उसको रीगैसीफाई करते हैं, स्टोर करते हैं और फिर आगे भेज देते हैं, ठीक है। तो ये काम करते हैं। अब जो है वो आगे भेज देते हैं जब, तो इसमें भी कंपनी, अब थर्ड जो आ गया कि ट्रांसमिशन, राइट। ट्रांसमिशन जब हो रहा है तो जब वो LNG से मतलब या तो प्रोडक्शन से आया, ठीक है, जो प्रोड्यूस हुआ इंडिया में, वहाँ से हमने Natural Gas ली और फिर आगे भेजा, राइट, या फिर हमने LNG टर्मिनल से आगे भेजा, ठीक है, दो जगह से आएँगे। तो अब किस किस कंपनीज की पाइपलाइन है जो ये सारा कर रही हैं, Natural Gas को एक जगह से दूसरी जगह पे लेके जा रही है। तो सबसे बड़ी, सबसे ज्यादा है G A I L, GAIL, gas authority of India limited, ठीक है। तो उनका 9602 ऑपरेशनल किलोमीटर लेंथ है अभी जो पाइपलाइंस का टोटल, ठीक है। तो इतना उनके पास ऑलरेडी है और अंडर कंस्ट्रक्शन ऑलमोस्ट साढ़े पाँच हज़ार किलोमीटर का है और फोर फाइव वन नाइन जो है वो पार्शली कम, मतलब कमीशन हो गई है। तो टोटल उनकी लेंथ जो होने वाली है कुछ टाइम के बाद वो नाइनटीन थाउजेंड किलोमीटर की होने वाली है। गुजरात स्टेट पेट्रोनेट के पास 2700 की ऑलमोस्ट ऑपरेशनल लेंथ है पाइपलाइन की, नंबर टू है वो आफ्टर गेल, ठीक है, और उनकी 100 किलोमीटर की कुछ अंडर कंस्ट्रक्शन पाइपलाइन है, ठीक है। पाइपलाइन इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड करके एक कंपनी है, ठीक है, तो उनका भी फोर्टीन फिफ्टी नाइन है, वो थर्ड नंबर पे है। तो ये तीन मेजर पाइपलाइन कंपनी है, ठीक है। आ, उसके अलावा कोई पाइपलाइन कंपनी जो है मेजरली, मतलब बाकी सब छोटी छोटी कंपनीज हैं पाइपलाइन की, but there are no major player otherwise, ठीक है। आ, और ये जो है ना इंटरेस्टिंग, आपको एक चीज़ और बताता हूँ कि पाइपलाइन इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड जो कंपनी है, this is actually a InvIT, infrastructure investment trust है ये, जो ब्रुकफील्ड मैनेज करता है, जिसका एक आर ई I T है जिसमें हम इन्वेस्ट कर सकते हैं। ये जो है ये मतलब लिस्टेड नहीं है, मतलब ये प्राइवेट कुछ इन्वेस्टर्स इसमें इन्वॉल्व हैं, तो ये इनविट है, इंटरेस्टिंग है ना। तो पाइपलाइन इंफ्रास्ट्रक्चर तो मतलब it is smaller than G S P L, but again but मतलब इतना छोटा भी नहीं है, almost sixty percent of their total pipeline length इसके पास भी है।
बाकी सब बहुत छोटे छोटे प्लेयर्स हैं, ठीक है। अगेन सारी लिस्ट यहाँ डाल देता हूँ, ये सब डेटा कलेक्ट करने में बहुत टाइम लगा है, but still I will put all the data with you, ठीक है ना। तो main GAIL is the listed company, GSPL is the listed company, बाकी इंडियन ऑयल वगैरह इन सब का तो कुछ खास है ही नहीं, ठीक है। तो आ, अच्छा, ये दीपक फर्टिलाइजर, हाँ आपको ये दीपक फर्टिलाइजर पेट्रोकेमिकल तो लिस्टेड कंपनी, ये क्या कर रहे हैं, ये इनकी भी पाइपलाइन, हाँ इनकी भी है। तो क्योंकि फर्टिलाइजर इंडस्ट्री में इनकी पाइप मतलब जो इनका गुजरात प्लांट है उसमें काफ़ी ज़्यादा Natural Gas का यूज़ होता है, तो उन्होंने खुद ही अपनी ही सेटअप कर ली पाइपलाइन कि भैया हम ले लेंगे LNG से खुद ही अपने पास डायरेक्टली। तो छोटा सा उन्होंने 42 किलोमीटर की खुद सेटअप करी हुई है, ठीक है। तो इस तरह से these are the pipelines, और कुछ नई नई जो पाइपलाइंस बन रही हैं वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। तो अब मैं जाता हूँ नेक्स्ट मैप पे कि ये now I am putting a map here which shows कि कौन कौन सी पाइपलाइंस कहाँ कहाँ पे है, किस किस की एग्जिस्टिंग है, किस किस के प्रपोज्ड है। तो आपको एक आइडिया लग जाएगा कि कितनी पाइपलाइंस इंडिया में बन रही हैं और क्या क्या हो रहा है, ठीक है। तो इस तरह से है अभी पाइपलाइंस। अब जहाँ जहाँ पे पाइपलाइन नहीं है, जैसे इस एरिया में अगर आप देखोगे तो पाइपलाइंस ज़्यादा नहीं है, तो ऑब्वियसली वहाँ पे Natural Gas CNG मिलना, पीएनजी मिलना बहुत मुश्किल है। ये एरिया में पीएनजी और CNG नहीं मिलेगा। अगर आप यहाँ से हैं तो गिव मी ए चेयर नीचे, ठीक है। तो आप बताना मुझे कि आपको मिल रही है क्या यहाँ पर, तो यहाँ पर नहीं मिलेगी क्योंकि यहाँ पर कोई पाइपलाइन ही नहीं है, तो यहाँ पर पहुँचना ही नहीं है। बाकी जितनी भी डॉटेड लाइन है वो सब अंडर कंस्ट्रक्शन है, तो वहाँ पर भी पाइपलाइंस नहीं है, तो वहाँ पर CNG पंप्स भी नहीं होंगे और पाइप Natural Gas भी नहीं होगी, तो घर के अंदर कुकिंग गैस जो आ रही है वो भी नहीं होगी। तो कहाँ पर मेजर है, गुजरात में बहुत अच्छा है, तो गुजरात तो डेफिनेटली अच्छा होगा, राइट। महाराष्ट्र में भी ठीक ठाक है, कुछ एक बड़ी पाइपलाइन है, कुछ कुछ चीज़ें हैं, एटलीस्ट पुणे वगैरह में तो है ही, ठीक है। दिल्ली में भी है, राइट, तो वहाँ पर भी एक गैस जा रही है। फिर एमपी में भी है, I think Maharashtra Rajasthan में काफ़ी सारी पाइपलाइन अंडर कंस्ट्रक्शन है, यूपी में भी कुछ कुछ जगह पे है, ठीक है ना। तो इस तरह से यहाँ पर पाइपलाइंस हैं, वहाँ पर आपको CNG पंप्स मिल जाएंगे और पाइप Natural Gas भी मिल जाएगी, बट जहाँ नहीं है वहाँ नहीं मिलेगी अभी, बट अंडर कंस्ट्रक्शन है काफ़ी सारी, तो होपफुली this should improve, ठीक है। अच्छा, अब पाइपलाइन से पहुँच गया सिटी तक, अब उसके बाद, ठीक है, तो उसके बाद अब आते हैं players CGD, right, city gas distributors, ठीक है। तो ये अलग कंपनीज है, तो अब जीएसपीएल अलग कंपनी है और गेल अलग है, अब ये सीजीडी अलग है। तो ये क्या करते हैं लास्ट माइल के लिए, राइट, इनके पास आ गई गैस अपने सिटी तक। उसके बाद देखो अगर आप यहाँ पर कि वो एक सिटी गैस गेट स्टेशन लगाते हैं, ठीक है, जहाँ पर मतलब उसमें जाके वो सारा गैस आके और वो मतलब ऑब्वियसली उसकी जो प्रेशर होता है वो ज़्यादा होता होगा, उसकी प्रेशर कम करते हैं वहाँ पे, ठीक है, तो गैस का, और उसको स्टोर करते हैं। And then they basically supply mostly through steel pipes, steel pipes के थ्रू ही जाती है गैस, ठीक है। तो स्टील पाइप्स के through they send it to, अगर इंडस्ट्रियल सेगमेंट में जाना है तो मतलब सिटी में जो इंडस्ट्रीज हैं जिनको गैस चाहिए, Natural Gas चाहिए, तो वहाँ जाएंगे, राइट। फिर हमारी जो कुकिंग गैस की तरफ जाइए, जाएगा तो वहाँ जाएगा, राइट। और अगर CNG स्टेशन पे जाएगा तो वहाँ जाएगा। तो उसका प्रेशर जो है मोस्टली सबका सेम सिमिलर ही रहता है, राइट। और फिर CNG स्टेशन पे थोड़ा सा ज़्यादा जब हम डालते हैं कार में तो ज़्यादा चाहिए होता है, तो फिर वो वहीं पर उसी लेवल पे CNG स्टेशन लेवल पे प्रेशर बढ़ाते हैं, ठीक है। तो इस तरह से Natural Gas का ये अलग अलग प्रेशर जो है, ये आपने अगर आप देखेंगे, मैं अब स्लाइड यहाँ पर कर रहा हूँ, ठीक है, तो 15 19 बार है, ये सब चीज़ें हैं। तो इस तरह से Natural Gas का बार नेचुरल वो चेंज होता है, ठीक है। So this is how the city gas distribution works. अब इसमें कौन कौन सी कंपनीज हैं, राइट, तो ये क्वेश्चन है। तो अब इसमें चार कंपनीज हैं, ये चारों लिस्टेड हैं, ये मेजर चार प्लेयर हैं, और ऐसा नहीं सिर्फ ये चार हैं, there are more players than this, right, but ये चार लिस्टेड हैं तो इसलिए इनका नाम लिया है। तो अदानी टोटल गैस कितना 350 प्लस का पी है अभी, राइट। तो उनके 367 CNG स्टेशन है, टोटल पाइपलाइन नेटवर्क 10,000 पाइपलाइन नेटवर्क है, इतने कस्टमर्स हैं इनके कमर्शियल और डोमेस्टिक, इतनी इनके कस्टमर्स हैं जो डोमेस्टिक पीएनजी मतलब कुकिंग गैस के, और एवरेज गैस सप्लाई कितनी कर रहे हैं ये, ठीक है। और इन्होंने जो है 52 ज्योग्राफिकल एरियाज में इनके पास लाइसेंसेस हैं, 52 ज्योग्राफिकल एरियाज में, राइट। हाँ, सेकंड गुजरात गैस है, उसके पास सबसे ज़्यादा CNG स्टेशन हैं, क्योंकि गुजरात में CNG स्टेशन बहुत ज़्यादा डेंसिटी है, मैंने सुना है, ठीक है। पाइपलाइन नेटवर्क भी सबसे ज़्यादा है उनके पास, कमर्शियल कस्टमर भी सबसे ज़्यादा है, डोमेस्टिक पीएनजी भी सबसे ज़्यादा है, एवरेज गैस सप्लाई भी उनके पास अच्छी खासी। फिर इंद्रप्रस्थ है, इंद्रप्रस्थ कहाँ पे है? दिल्ली में, ठीक है, तो एनसीआर रीजन में आई थिंक मेजरली। तो वो उनके से, उनके भी अच्छे खासे CNG स्टेशन है, काफ़ी बड़ा पाइपलाइन नेटवर्क है और कमर्शियल डिस्ट्रीब्यूशन है, डोमेस्टिक कस्टमर्स भी काफ़ी सारे हैं और सप्लाई भी सबसे ज़्यादा एक्चुअली वही करते हैं। और उनके पास जोग्राफिकल एरिया 7 है, इनके पास 27 जोग्राफिकल एरियाज हैं। जोग्राफिकल एरियाज गवर्नमेंट अलग अलग टाइम पे देती है कि भाई इस जोग्राफिकल एरियाज में आपकी मोनोपोली रहेगी कुछ टाइम तक, तो आप पहले कैपिटल Invesment करो फर्स्ट, ठीक है, तो आप ही CNG स्टेशन बना सकते हो, ठीक है, मतलब आपकी ही Natural Gas CNG स्टेशन में जाएगी और आपकी ही Natural Gas वहाँ जाएगी, घर पे जाएगी। तो उनको एक एक्सक्लूसिविटी पीरियड मिलता है कुछ टाइम के लिए, ठीक है। तो वो जोग्राफिकल एरियाज अलॉट होते हैं, गवर्नमेंट कीप्स ऑन अलॉटिंग, तो मोस्टली 98% आई थिंक अलॉट हो चुके हैं। तो उसमें से 52 इनके पास है, 27 इनके पास है। अब ऑब्वियसली अलग अलग एरियाज अलग अलग है, अब दिल्ली जैसा एरिया, मुंबई जैसा area obviously is more prime, ठीक है, और छोटे छोटे एरियाज में नॉट बी दैट प्राइम. तो जोग्राफिकल एरियाज की लेंथ और उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता है, वो ये है कि कौन से सिटीज उसमें है, ठीक है। तो जैसे इनके पास 3 ही है, बट उसमें मुंबई है महानगर के पास, ठीक है। तो 296 इनके CNG स्टेशन है, टोटल पाइपलाइन नेटवर्क इतना है, तो बट इनके पास मुंबई है, हाँ ठीक है, बट है 3 ही सिर्फ। इंद्रप्रस्थ गैस के पास आई थिंक दिल्ली है, एनसीआर गुड़गांव वगैरह कुछ रीजन हैं और भी कुछ होंगे, तो इनके पास 7, इनके पास 27 है, सबसे ज़्यादा अदानी के पास है। तो फ्यूचर ग्रोथ अदानी अच्छा खासा दिख रहा है, जैसे जैसे Natural Gas का पेनिट्रेशन बढ़ेगा, पाइपलाइंस आएंगी, तो इनको अच्छा दिख रहा है वहाँ पे, ठीक है ना। तो इस तरह से बेसिकली ये प्लान्ड है।
आ, तो अब अब आपको समझ गए चार प्लेयर्स का क्या स्टेटस है, क्या है Natural Gas और अदानी से ग्रोथ एक्सपेक्टेशन लोगों की क्यों है, क्योंकि उनके पास सबसे ज़्यादा ज्योग्राफिकल एरियाज इन फ्यूचर, तो लोगों को लग रहा है सबसे ज़्यादा ये एक्सपैंड करेंगे। And then once the exclusivity period goes off, जिस जो इन कुछ एक दो कंपनीज का होने भी वाला है, I think Mumbai वाले का, महानगर का होने भी वाला है एक्सक्लूसिविटी पीरियड खत्म, तो वंस that open, open हो गया तो फिर वहाँ पर भी कोई भी आ सकता है, वहाँ पे कोई भी अपनी पाइपलाइन सेटअप कर सकता है और एंटर कर सकता है। तो आपके पास as a customer multiple option होंगे कि नहीं इसकी अच्छी नहीं है उसकी अच्छी है, ठीक है, तो वो चीज़ें प्लान हो सकती हैं, ठीक है। तो Natural Gas कंजम्पशन अगर हम देखें इंडिया की विद रिस्पेक्ट टू ग्लोब, वो कैसी है, तो अगर हम इंडिया की देखें तो इंडिया में Natural Gas का consumption is 6.3% of overall energy. जितना हम एनर्जी यूज करते हैं उसमें से natural gas as a fuel जो है 6.3 ही है। कोल सबसे ज़्यादा है 56.7, राइट, और रिन्यूएबल्स जो सोलर वगैरह है वो सिर्फ 5 ही है अभी, हाइड्रो 4.3 है, ऑयल क्रूड ऑयल, ठीक है, पेट्रोल और डीजल जो है वो 26.5 है। और ये ग्लोब में कैसा है? ग्लोब में काफ़ी डिफरेंस है actually. Natural gas in globe, specially अगर आप यूरोप में देखोगे और रशिया यूक्रेन वॉर में क्यों इतना इशू हुआ Natural Gas का, क्योंकि रशिया पे, Russia is a big supplier of natural gas to the world, और वो ग्लोब और वो यूरोप जो है ऑलमोस्ट 70-80% अपना Natural Gas वहाँ से लेता था। तो और Natural Gas पे डिपेंडेंस बहुत ज़्यादा, natural gas they really use it very well as a fuel, क्योंकि वो क्लीन, थोड़ा क्लीन है, एनर्जी है, राइट। तो 24% ग्लोब का एनर्जी फ्यूल से जो है Natural Gas से आता है, इंडिया का 6.3 है और गवर्नमेंट का टारगेट है 15 करने का। वो कब है कैसे है उस पर डिटेल में बहुत अलग डिस्कशन है, बट गवर्नमेंट का टारगेट 15 करने का है इंडिया में इसको, और बट ग्लोब में वो 24 है, कोल 27 है इंडिया में 56 है, तो इंडिया में coal is much more, oil I think India 26.5, globe is 31, renewable is also globe is 36.7, but India is increasing very fast I think in, uh, renewable. Hydroelectric 6.8 है, 4.3 है, न्यूक्लियर इज आल्सो 4.3, तो हमारा कोल सबसे ज़्यादा है, ठीक है। And this is how the globe is, right. तो मैं आई एम श्योर कि इंडिया वुड वांट कि भाई कब हम यहाँ तक तो पहुँचे एटलीस्ट नेक्स्ट 8-10 ईयर्स में। अच्छा, Natural Gas कम शायद इतना ना बढ़े, 24 तो नहीं होगा शायद मेरे को लगता है, बट I think हमारा renewable will increase very fast, ठीक है। So that is how this whole consumption story is, right. तो सबसे ज़्यादा Natural Gas यूज़ कहाँ होता है? अब आप बोलोगे सबसे ज़्यादा कहाँ यूज़ होता है, तो सबसे ज़्यादा Natural Gas जो है वो फर्टिलाइजर इंडस्ट्री यूज़ करती है करंटली, अगर हम 2022 तक का डेटा देखें। हाँ, लास्ट 6-8 मंथ में things have change lot because natural gas prices बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं, तो कंजम्पशन पैटर्न्स काफ़ी चेंज हो गए हैं, इंडस्ट्री से डिमांड बहुत कम हो गई है, जो काफ़ी सारी कंपनीज ने जो Natural Gas यूज़ करती थी उन्होंने दूसरे फ्यूल पे शिफ्ट कर लिया है क्योंकि इतनी महँगी हो गई है Natural Gas वर्ल्ड में because of Russia Ukraine war, ठीक है। और यूरोप बाय कर रहा है हर जगह से, तो इंडिया को नहीं मिल रही है इतनी, ठीक है। तो प्राइस बहुत ज़्यादा हो गया है, तो काफ़ी सारी कंपनी, तो ये काफ़ी सारा चेंज हुआ है, बट ये लेटेस्ट आपको 2022 के हिसाब से बता रहा हूँ। तो मेजरली सबसे ज़्यादा फर्टिलाइजर इंडस्ट्री में, और आप आई एम श्योर कि आप सुन भी रहोगे government also is very focused, क्योंकि वहाँ पर उनको सब्सिडी बहुत देनी पड़ती है फर्टिलाइजर्स में, तो इसलिए they are also concern कि भाई इनकी कॉस्ट वगैरह बढ़ जाएँगी फर्टिलाइजर इंडस्ट्री की, तो Natural Gas का क्या करें, ठीक है ना। तो इसलिए डोमेस्टिक जो Natural Gas प्रोडक्शन है वो काफ़ी ज़्यादा फर्टिलाइजर में देने की कोशिश की जाती है, जिसको एपीएम गैस बोला जाता है, ताकि वहाँ की कॉस्ट मैनेज हो सके। और पीएसयूज ही हैं तो उनको थोड़ा सा कर लेते हैं मैनेज, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा वहाँ यूज़ होती है। फिर Natural Gas सिटी में जो है वो अराउंड सेवनटीन परसेंट यूज़ होती है, ठीक है, एज ए कुकिंग गैस और as a C N G. And then power में सिक्सटीन पॉइंट फाइव, ठीक है, ये भी काफ़ी कम हो गया है, काफ़ी सारे पावर प्लांट बंद हो गए, बट अब पहले सिक्सटीन पॉइंट फाइव था और बाकी फिफ्टीन पर जो परसेंट है वो मिसलेनियस यूज़ है इसका। So this is how the natural gas has been using, मतलब अलग-अलग जगह पे ये यूज़ हो रही है, ठीक है। So that is all I have on this. I hope that ये जो टॉपिक है आपको बहुत अच्छे से समझ आ गया, natural gas sector, I hope, ठीक है। तो नीचे अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ नीचे कमेंट ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। काफ़ी डिटेल, काफ़ी रिसर्च हुई है और आयुष जो हमारा रिसर्च एनालिस्ट है, he has worked on it, so I just want to thank him also on this, ठीक है। तो नीचे ज़रूर कमेंट कीजिए अगर आपको अच्छा लगा, और नहीं तो शेयर ज़रूर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिलीज़ के साथ, राइट। और जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और इस टाइप की वीडियोज़ के लिए सब्सक्राइब भी कीजिए चैनल को। और अभी तक investyadnya डॉट इन वेबसाइट नहीं देखी है तो please guys do watch it. Have a great time ahead. जय हिंद।